नमस्कार दोस्तों स्वागते हमारे येट्यूब चैनल में दोस्तों आप सभी को बता दें कि शंकट मोचन हनुमान जी ने उठा लिया गदा अब आपके जीवनकाल के सारी दुखों का, सारी बिपतियों का, सारे परिशानियों का, जो कि दोस्तों आपके जीवनकाल में लगाता चल रही है पिछले कई वर्सों से आपका पीछा नहीं छोड़ रही, आप बहुती जादा परिशान हो गई, हर एक उपाय करवाली, जीवनकाल में आप बहुती जादा ठक हार गई लेकिन दोस्तों, शंकटों की निदान महावली हनुमान जी एक बार अवश्य करते हैं, अगर उनके उपर आपका सच्चा सरदा है, सच्चा विश्वास है जी हाँ दोस्तों, और आप महावली हनुमान जी, आप सभी के जीवनकाल में बहुती बड़ा कदम उठाने वाले हैं, एक परकार से कहें तो दोस्तों, आपकी मेहनत का फल, आपकी भक्ती का जो फल है, या समय देने वाले हैं, बाला जी की गिरपा आप सभी को प्राप्त ह हो चुकी है, जी हाँ दोस्तों, आने वाले 5-7 दिनों के अंदर दोस्तों आप सभी के जीवनकाल में आचानक से बहुती बड़ा चमतकार होगा, दोस्तों बाला जी पर यकिन किजी, आप सभी को बता दें कि जीवनकाल में यूही आपकी परजितियां चुटकियों में खत सकते कि हमारे जीवनकाल में यह परिसानियां चल रही है, क्योंकि दोस्तों समाज के लोग, बाहर के लोग आपका मजाग भी उड़ा देते हैं, आपको हमेसा खिलियां उड़ाने लगते हैं, इसलिए दोस्तों अब अपने दुखों को अपने दर्द को अपने अंदर ही द अब आपका ही सहरा है, दोस्तों ऐसे तमाम परकार के किरियां आप अपने जीवनकाल में करते हैं, जिनसे दोस्तों इस वर तो प्रशन होते ही हैं, लेकिन दोस्तों इस वर को यह चीज पता है, कि कौन सा कार हमें कब देना है, जीहां दोस्तों, और यह समय भी आपके एक् प्रवाट्म होने वाली है और दोस्तों जीवन की सबसे बड़ी और महतपुन बात यह है कि जो लोग आपको पिछले समय परेशान करते थे दोस्तों जिन लोगों के चलते आप बहुती जादा मुस्किलों का शामना की हैं जिनके चलते आप रोए हैं दोस्तों इन सवी से आपको मुक्ति की प्राप्ति होगी जीवन काल में आपके बहुती बड़े महतपुन बदलाव आने वाले साथ दिनों के अंदर आपको देखने को मिलेगा जिहां दोस्तों बस बाला जी महराज पर रेकिन कीजिए उनके भक्ती भाव पर ध्यान दिजिए उनमें लेन रही दोस्तों अपने कामों को उनके उपर छोड़ दिजी जिहां दोस्तों हलाकि दोस्तों पिछले समय से ही अप भगवान पर विश्वास रखते हैं जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले कई समयों में आपके जीवनकाल में ऐसे तांतरी किरिया हुई है जिनके कारण दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा सरीड में प्रोबलम हुआ है स्वास्त में दिकते हुई है आपके तवाचा में प्रॉबलम हुई है जिस पर करके खाने आपके नहीं पच रहे थे ग्यास को लेकर दिकते जहलने पड़ रहे थी दोस्तों चाह कर भी आप चाहते थे कि आप स्वास्त रहे लेकिन दोस्तों शमय शमय पर आपको बिमारियों का शामना भी करना पड़ा है जीवन काल में वह शमय आप बहुती ज़्यादा परेशान हो गए थे लेकिन दोस्तों आप सबी को बता दें कि वह समय भी बाला जी नहीं आपको रक्षा किया है और यह समय भी बाला जी ही है जो कि दोस्तो आने बाले साथ दिनों के अंदर आपस विके जीवन काल में बहुती बड़ा चमतकार करेगा बरस्ते दोस्तों अब बाला जी पर निरंतरन विश्वास करते रहें उनकी पूजा अराजना करते रहें और सच्चे मुन्शे कमेंड बॉक्स में जै हो बाला जी जै महराज जरू लिखेगा आपके अर्जिश विकार होगी बाला जी महराज प्रशन होगा जी हाँ दोस्तों दोस्तों हम आगे वीडियो में बात करेंगे की आने वाले साथ दिनों के अंदर आपको हनमान जी के आसीम असिरवा से आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाब होने वाले हैं और दोस्तों ध्यान में रखने बाली बात यह है की आने वाले साथ दिनों के अं देर भी लग सकती है तो दोस्तों सभी बातों को ध्यान से सुनिएगा इनमें आप सब महत्वपुन जानकारी के बारे में भी जानेगे कि आने वाले साथ दिनों में आपकी जो भी ग्रहों की बदलती चाल होगी इनमें आप किन-किन छेतरों को लेकर शाब्दान ने होगे कार करने से लाग की प्राप्ती होगी भगवार महावली हनुमान जी के आशिरवात से आपके घर के महावल में पारवारिक जीवन में आपके परते एक छेतर में क्या-क्या सुधार होगे तो दोस्तों आंतों तक देखिएगा उश्यप आले दोस्तों जो वेक्ति वीडियो बात आने वाले साथ दिनों में आपको कौन सी विशेस उपाय को करना है ताकि दोस्तों भगवान महावली हनुमान जी का आसिम असिरबाद आपको प्राप्त होता रहे हनुमान जी आपसे प्रशन हो शकी जीवन काल में शारे परिशानियां शारे समस्या का अंत हो जाए और दोस्तों आपको इन दोनों में एक इक्षा सकती जागरित होगी इसके कहने का यह अर्थ है कि इस्वर की भक्ती छोड़कर बाकी सबी चीज इस्वर योग हैं इसलिए हमें इस्वर से सिक्षा स्री हनुमान जी से लिनी चाहिए ये अभिमान हमें इस्वर के स्वर्व होने का गर्व महसूस कराता है नोकी एहंकार अगर मान ही करना है तो इस्वर के सेवक होने का करू जो इस संसार में हमेशा के लिए यादी अन्नत है अर्थात इसके परवाव से हम क्रोध त्वेश एसिया मुह एहंकार से दूर रहते हैं जिहां दोस्तों इसलिए हमें इस्वर की भक्ति सेवा का अविमान पर गर्भ होना चाहिए क्योंकि दोस् जोड़कर जय जय सिर्राम जय सिर्राम जय सिता मया हनुमान जी महराज की जय जहां दोस्तों तो दोस्तों यहां ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जय सिर्राम जय सिता तो आपके आने वाली शाथ दिनों के अंदर आपको कौन-कौन शी भड़ी खुश क्वरियां आपको मिलने वाले हैं दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान सिर्राम का असिरवाद आप आपके साथ आ चुका है और आपके जीवन काल में अब ये बड़े बदलाब होकर रहेंगे हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले साथ दिनों के अंदर भगवान सिर्राम के अ चंवान यह पूरे सापता में आपको करना है। ‎ समय गत्तीर विदियों में भी आपका यह समें बहुती ज्यादा रूची बढ़ने वाले हैं। बहुती बढ़ी तर्यक्री यह समय आपको भग्वान शिर्राम के असरवाद से मिल्ने वाले हैं। गर के नजदी की जो समन्दी हैं उनके आगवन से सुखनामा महोल भी याश में रहने वाला है क्योंकि भगवान सिर्राम का आशिरवाद याश में आप पर होंगे की खुश खबरी आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे जिहां दोस्तों दोस्तों याश में गिरिशती बहुत ही अच्छी है कई तरह की जानकारी मिलेगी दोस्तों की आप एक्छा रखने की बज़ाए अपने कार छमता और योगता पर ही अधिक विश्वास रखें किसी खास व्यक्ति की समस्या को सुल जाने में आपका योगदान रहेगा रुके वे काम निप्टाने के लिए समय बहुती अनुकुल है साथि किसी समाजिक संस्था में भी आपका योगदान रहेगा गर का महोर, सुकर और सांती पूर्ण भले रहेंगे अब अपने व्यक्तित गत्ति विदियों पर वेहत्रिन तरीके से ध्यान केंदित कर और उसमें आपको शफलता भी मिलेंगे दोस्तों इन दिनों की शुरुवात किसी खुश खबरी से होगी इसे लापारवी अत्वा आलस की वज़े से किसी भी फौन कॉल को नदर अंदाज ना करें आपको कोई महत्पून सुचना मिल सकती है और आप उर्जा और आत्म स्वास से भरपूर महशुश करेंगे इनके साथ-साथ अपने किसी महत्पून कार को निप्टाने के लिए समय बहुत ही अनुकुल है परवसारी लोगों के साथ मुलाकात के आफसर बनेंगे और भविश शमंदी योजनाव पर भी विचार भी मर्स होगा सांतान की किसी सफ बना रहेगा रिष्टों में भी मदूरता आएगी किसी अनुवी वेक्ति के सहयोग से चर्री किसी समस्या का समधान मिलेगा साथि आज आचानाई कोई रुका हुआ कार पूरा हो सकता है बच्चों के साथ कुछ समय वेतित करना था उनका मार दर्सन करना उनके आत्म विश पर विचास विमर्ज भी होगा धार्मिक अधात्मी गत्य विदियों में भी कुछ में जरूर दें इसे आपको शफलता मिलेंगे इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दोने में कुछ शाबधानियां भी देखकर चलनी होगी किसी भी नकार्तम प्रसिती में गुसा या आव गत्य विदियों पर समय न लगा कर मौजदा कामों पर ही ध्यान दें कुछ रुकावटें आएगी लेकिन चिंता न करें समाधान भी मिल जाएगा नोकरी पैसा लोगों को अपने काम में ज्यादा ध्यान देने की जोरत है इसी मामली से बात को लेकर पड़सियों से कहा सु हवा करना उचित नहीं है इसे आपकी विर्योदियों की वीच जलन की भावना आ सकती है साथे अपने व्यक्तिकत मावलों में किसी का हास्ते छेप ना होने दें घर के किसी सदर से को आपकी मदद की ज़रत पड़ सकती है वैपसा में नया काम सुरू ना करें क्योंकि उचि मिलेगा लव लाइप के बारे में देखा जाए तो पती पत्नी आपसी समंदों के वीच चले तनाव का असर परिवार पर ना आने दें आपस में ही बैठकर सुल जाने तो अच्छा होगा दोस्ता आपके स्वास्त में तुशा समंदी एलर्जी हो सकती है गरिश तो भारी ख जाने का भोग लगाएं मंगलवार के दिन ब्रह्म महूरत में उठकर एक वट बिर्ख्ष के पत्य पर लाल रंग के पैन से अपनी एक्छा लिखें और हनुमान जी के चर्ण में आरपित कर दें इसे आपकी सभी मानुकामनाएं पूर्ण होंगें दोस्तों अगर नोकरी की तलास कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को पान का वीड़ा चड़ाएं जिस्तों बात करता आपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग पीला है और भागे साली अंक तीन है दोस्तों महावीर बजरंग बली का आशि